नमस्कार, Nirala Construction में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक छः कमरा वाला बनता हुआ घर के लिए जो काम किया गया है इसके बारे में बताना चाहता हूं। बहुत सारे लोग कन्फ्यूज रहते हैं, बहुत सारा क्वेश्चन भी आता है कि छः कमरा बनाने में टोटल कितना ईंट लगता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को एक छः कमरा के साथ में बनता हुआ घर के लिए जो छत के ढलाई तक का काम किया गया है इसके बारे में बताना चाहता हूँ, दिखाना चाहता हूँ, साथ में भी बताना चाहता हूँ कि कितना ईंट में इसमें अब तक लगा हुआ है। दोस्तों, आप अच्छे तरीके से समझ पाओ इसलिए मैं आप लोग को पहले बताना चाहता हूँ कि इस घर में आखिर है क्या। छत के ढलाई तक काम हो चुका है, छः कमरा के साथ में यहाँ पे घर बनाया जा रहा है, जहाँ पे हॉल के साथ dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ में आपको मिल जाता है सीढ़ी और इसके साथ साथ पूजा रूम भी यहाँ पे निकाला गया है। छत के ढलाई से पहले तक का पूरा यहाँ पे काम है वो कंप्लीट हो चुका है। याद रहे जो ईंट लगता है उस वो इस बात पे डिपेंड करता है कि अंदर का दीवार और बाहर का दीवार कितना इंच का है। तो यहाँ पे जो आप देख पा रहे हो कि जो अंदर का दीवार है वो सारा पाँच इंच के साथ में यहाँ पे लिया गया है, ये आप यहाँ पे देख सकते हो। और इसके साथ साथ यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो बाहर का जो दीवार है वो दस इंच के साथ में रखा गया है। ज़्यादातर वो इसी पैटर्न पे अपने घर का काम कराते हैं, बाहर का दीवार दस इंची और अंदर का दीवार पाँच इंची। इस तरीका से यहाँ पे पूरा ब्रिकवर्क का काम कंप्लीट करते हुए घर के छत के ढलाई तक का काम है वो किया गया है। आसानी के साथ यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। अगर साइज़ के बारे में जान लें तो इस घर को 50 फीट बाई 35 फीट के आसपास तक का साइज़ में बनाया जा रहा है। चलिए मैं आपको ऊपर चल के दिखा देता हूँ कि किस तरीके से काम यहाँ पे किया गया है। ये देखिए छत के ढलाई तक का काम यहाँ पे कंप्लीट कर लिया गया है। हालांकि इस घर के लिए जो सीढ़ी रूम का काम बनाने का, बनाने का काम है वो बाकी है। इस तरीके से आप देख पा रहे हैं। इसके साथ साथ छत के ऊपर में जो चारदीवारी का काम किया जाता है वो भी काम अभी बाकी है। आसानी के साथ यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो छः कमरा वाला ये बनता हुआ घर है। सिर्फ ईंट के बारे में जानकारी आप लोग को दे रहा हूँ कि छः कमरा वाला घर बनाने में टोटल कितना ईंट लगा है, आप ठीक ढंग से समझ पाए, इसलिए मैं आपको इस घर के लिए फ्रंट व्यू और जो साइड व्यू उसको दिखाते हुए बताना चाहता हूँ कि कितना ईंट लगा है। चलिए मैं आपको बाहर से इस घर को दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, बाहर से कुछ इस तरीके से यहाँ पे काम है वो किया जा रहा है। साइज मैंने बता दिया है, जो भी काम किया गया है आप देख पा रहे हो कि छत के ढलाई तक काम यहाँ कंप्लीट हो चुका है। ईंट के बारे में बात कर लीजिए तो छः कमरा वाला बनते हुए इस घर को बनाने में अब तक लगभग बाईस हज़ार के आसपास में ईंट लग चुका है। मैंने बताया आपको कि बाहर का दीवार दस इंच का है, अंदर के दीवार पाँच इंच के साथ पे रखा गया है। जैसे ही काम कंप्लीट होगा फिर से आप लोग को बताऊंगा, दिखाऊंगा कि किस तरीके से घर को कंप्लीट किया गया और टोटल कितना रुपये तक का खर्चा आया। ऐसे बहुत सारे बनता हुआ घर का डिज़ाइन और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। उम्मीद है ईंट के बारे में आपको जानकारी मिल गया होगा और अपने बनने वाले घर के लिए आपका अंदाज़ा भी लग गया होगा। तो बहुत जल्दी मिलता है अगले वीडियो में। Thank you so much.